प्रेमी यूगल को जमकर पिटाई कर दी जिसे दोनों बुरी तरसे घायल हो गए घटना सल पर पहुची पुलीस ने प्रेमी यूगल को जिलाज पताल पहुचाया जहां उनका इलाज जारी है मामली को लेकर पुलिस ने जाज सुरू कर दी है मामला अयुध्या के प्रेमी यूगल बुरी तरसे घायल हो गए घटना की सुचना पर मौके पर पहुची पटरंगा थाना पुलिस ने उन्हें C.S.G. रुंदौली में भर्ती कराया रुंदौली के छेत्रदिकारी धरमेदु कुमार यादो का कहना है कि मारपीट में दोनों के नाक में चोट आई है मारपिट में घायल योगों का कहना है कि वह महिला से पिछले 6 सालों से संपर्क में था पिछले 2 दिनों से वह महिला के साथ था ग्रामर उसकी खोजबीन कर रहे थे सो मारदेर राज जब उसे आपत्ती जनक इस्तिती में देखा तो ग्रामर ने उसके जम कर पिटाई कर दी घायल योग कारोप है कि ग्रामर ने हम दोनों को बांद कर मारा पिटा और फिर हम दोनों के नाग कर दी गई वहीं घटना को लेकर पुलेस ने मामरा दर्ज कर जाज सुरू कर दी है फिलहाल दोनों की जिला अस्पताल में लाज जारी है आयोध्या से हमारे सम्मदतातु फैल अहमाद की रिपोन हमारे थाना पत्रंगा का एक मजरा है पासिन का पुर्वा खंट पिबरा गाउं का उसमें 112 नंबर की सुचना अलगवग डेड़ वजे एक 130 पे मिली आज उस पे पुलिस पहुंची तो खंट पिबरा का जो मजरा है पासिन का पुर्वा वहां पे पाया की दो लोग जो है एक महिला और एक पुरुस दोनों जो है बैठाए गए थे और उनके परिवारी जन तो कि आपती जनकी स्थिते में इस दोनों को देख लिए थे इसे नराज होकर उनको उनके साथ मार दोरी आई है जहांके उनका उक्चाड चल रहा है इसमें आगे बिदी करवाई की जाएगे निमानुसारा हमारा अफायर जो इसे छए साल से चल रहा है इस और से यह हमें चाती थे हम इसे चाहते थे घरवाले को यह नहीं मालूं ता कि हाँ यह मिलने जाता है भर यह मालूंता कि हाँ बात करता है किसी से बस जी हाँ और मैं परसमृराद में गया तो इन लोग ने पता लगाया तो परसमृराद में तो हमको नहीं PayPal पाया मतलब सब को जगा ढूंडा पाया नहीं है मैं भूसे में गुज गया था नहीं पाया उसके बाद में जब साड़े ग्यारा बजा रात का कल की रात में तब मैं वहां से निकल रहा था घर के लिए पर तुरंट सब लोग मतलब चोकिना थे इदर उदर सब बाका लिए कोंग उसके बाद मैं बांद दिया फिर मारा फिर नाक काटा मेरी उसकी नाक पहले काटा फिर मेरी काटा नाक उसके बाद मैं फुलिस वाले को फोन किया तो वो आया लेकर आए